नहीं, राजनीति की बात नहीं होगी।
नहीं कर रहे लेकिन जिस
तेजस्वी भैया, तेज प्रताप भैया मत करिए, सुनिए ना, अरे सुनिए ना, आप तेजस्वी जी को आप अगरबत्ती दिखाइए, हमको नहीं दिखाना है।
तमिलनाडु में कोई लोग एंजॉय करने के लिए नहीं गए। सर, तमिलनाडु में तमिल तो उन्नीस सौ सैंतालीस से बात तो उन्नीस सौ तो उन्नीस सौ सैंतालीस से बात कीजिए ना सर।
बीजेपी का आप विरोध करिए, आप काहे चचा के साथ मिल गए? नहीं, काहे मिल गए? क्यों 2015 में नहीं, 2015 आप दिल पे हाथ
दिल पे नहीं, एकदम जिगरा पे हाथ रखे हुए सर, बोलिए ना। आई मुंह टेढ़ा, मुंह टेढ़ा, मुंह टेढ़ा, मुंह टेढ़ा सुशील मोदिया।
दूध का धुला हुआ है क्या? बीजेपी वाले दूध धुले हुए हैं क्या? एक उद्योग धंधा आप उंगली पे अगर गिना दीजिए, हम गुलामी खटेंगे कि एगो भी उद्योग धंधा बिहार में कोई लगाया होगा। जब नेता लोग बेशरम और बेहाया हो जाए तो कुछ इसी तरह की तस्वीर सामने आती है। जो बिहार की जनता से वोट लेकर कुर्सी तक नेता पहुंचते हैं, आज उसी जनता को कहीं ना कहीं छोड़ने का काम किया जा रहा है। अब आप समझिए कि 15 साल बिहार की सत्ता पर नीतीश कुमार रहे, राजद की सरकार रही। चुनाव के समय तमाम नेता लोग ये दावा वादा करते हैं कि जनता उन्हें वोट दे, कुर्सी तक पहुंचाए, सत्ता तक पहुंचाए, उसके बाद बिहार की जनता का भला किया जाएगा। लेकिन हालात देख लीजिए कि सत्ता में 30 सालों से चाचा भतीजे की सरकार है, बीजेपी भी सरकार में रही, लगातार चुनाव के समय लोगों को लुभावने वादे करके सत्ता तक पहुंचने का काम ये नेता लोग किए। लेकिन जिस स्थिति, जिस बिहार को सुधरना चाहिए था, आज भी बिहार की जनता बाहर काम करने के लिए जाती है, दो जून, दो जून की रोटी कमाने के लिए जाती है, लेकिन आज भी लोग पलायन कर रहे हैं। और बिहार की अर्थव्यवस्था, बिहार में उद्योग धंधे नहीं है, तमिलनाडु में बिहारियों को मारा जा रहा है और इस पूरे मामले को लेके सिर्फ राजनीति हो रही है। अगर वहीं इस पूरे घटना को देखा जाए तो बीजेपी लगातार सत्र में चीख चीख के कह रही है, चिल्ला रही है कि राजद वाले नीतीश कुमार लगातार चुप हैं और बिहारियों की पिटाई की जा रही है। वहीं बीजेपी पर, बीजेपी पर भी सवाल उठना लाजमी है कि केंद्र में उनकी सत्ता, आखिर वो क्या कर रही है। तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ संतोष रेणु यादव जी हैं, उनसे बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर बिहारी कब तक पिटाते रहेंगे, कभी महाराष्ट्र में, कभी तमिलनाडु में। और इस पूरे घटनाक्रम को लेके tejashwi yadav ने इसे फर्जी बताया है। तमिलनाडु के डीजीपी, तमाम जो आला अधिकारी है वो इस न्यूज को फर्जी बता रहे हैं, लेकिन बीजेपी की बात कर ली जाए तो बीजेपी इसे सच्चाई बता रही है और कहीं ना कहीं सरकार की नाकामी बता रही है। संतोष रेणु यादव जी तमिलनाडु जाने वाले हैं, तमाम चीजों को समझेंगे कि आखिर कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है। और सारे घटनाक्रम में बिहारी अगर पिटा रहे हैं तो आखिर केंद्र में बैठी बीजेपी की सरकार क्या कर रही है, जो बिहार में जो चाचा भतीजे की सरकार है वो क्या कर रही है। और सबसे बड़ा सवाल उठता है कि चिराग पासवान जो नारा देते हैं बिहारी फर्स्ट और बिहार फर्स्ट, आखिर वो कौन बिल में छुपे हुए हैं। तमाम चीजों को समझेंगे। संतोष रेणु यादव जी, फोन तो आपके पास आया होगा, परिवार के लोग कांटेक्ट भी कर रहे हैं, राजद से आप ताल्लुक रखते हैं उससे कोई मतलब नहीं है। आखिर 15 साल चचा, 15 साल भतीजा, बीच में बीजेपी की सरकार, आखिर बिहारियों के लिए कब काम होगा बिहार में, और बिहारी कब तक पिटाते रहेंगे, कभी महाराष्ट्र में कभी तमिलनाडु में?
जब तक देश का चौकीदार नहीं बदला जाएगा तब तक देश की आंतरिक स्थिति।
bihar की बात करिए ना आप, तो फिर राजनीति करने लगे मेरे साथ भी।
तो bihar देश से बाहर है, bihar देश से बाहर है आपके अनुसार? bihar देश से बाहर नहीं ना है। देश का ये चौकीदार जो कि महापाखंडी है, महाचोर है, और देश के चौकीदार जो बोलते हैं कि छप्पन इंच का सीना रखे हैं, ये कबूतर जैसा सीना रखने वाला आदमी देश को जिस प्रकार से गुमराह कर रहे हैं, देश को जिस प्रकार से हिंसा के आग में झोंक रहे हैं, जब तक ये लोग रहेंगे,
आपको कोई अगर मारेगा तो आप बात करिएगा किसी से? अगर आपके परिवार को कोई पीट देता है, आपको पीट देता है, तो आप किसी से बात करिएगा कभी? क्लियर बताइए,
काहे नहीं बात करेंगे,
बात करिएगा?
काहे नहीं बात करेंगे?
आपको याद है महाराष्ट्र में जब मारा जा रहा था और यही शिवसेना और बीजेपी साथ में थी और बिहारियों को पीटा जा रहा था, गाली दिया जा रहा था, और ये शिवसेना वाले जो पार्टी के लोग हैं, उद्धव ठाकरे के लोग हैं, वही कर रहे थे विगत कुछ साल पहले, और उन्हीं का बेटा आदित्य ठाकरे आता और tejashwi yadav हाथ मिला लेते हैं।
है प्रीत जहां की रीत सदा, मैं गीत वहां के गाता हूं, भारत का रहने वाला हूं, भारत की बात सुनाता हूं।
ज्यादा श्लोक नहीं समझाइए। हाँ, तो मारने घड़ी
नहीं नहीं, ये तो परम आदरणीय लालू प्रसाद यादव, परम आदरणीय, नहीं नहीं, आप ही बताइए, परम आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी की एक विचारधारा, एक विचार, तब तो,
उनको बोलना ना चाहिए था, अगर आदित्य ठाकरे आए तो बोलना ना चाहिए था। लालू यादव के बारे में भी उद्धव ठाकरे, राज ठाकरे क्या बोले थे? खुलवा दें, अभी आपको गूगल खोल के दिखवा दें।
तब तो जो भाजपा वाले सुशांत सिंह राजपूत जी को लेकर के इतना हो हंगामा कर रहे थे आदित्य ठाकरे पर, उद्धव ठाकरे पर, अब तो चले गए महाराष्ट्र में चोर दरवाजे से सरकार बना लिए। सुशांत सिंह राजपूत जी के मामला का उद्बोधन करें ना सर, कहां आप हैं सर? ये भाजपा वालों का जन्म ही हुआ है।
तो सब तो वही है, राजद भी वही है, बीजेपी भी वही है, चचा भी वही है, तीनों मिलके ना bihar में सरकार चलाएं।
नहीं,
बत्तीस साल से bihar में सरकार चल रहा है, बत्तीस साल में कुछ एक उद्योग धंधा लगा पाए आप लोग या बीजेपी वाले लगा पाए हैं?
मने, मने तो सब दिन आपको खाली जैसे लालू यादव याद आएंगे।
तो बीजेपी के बारे में भी तो हम बोल रहे हैं, बीजेपी हमको पैसा दे रहा है क्या?
सत्रह साल रहा ना, गजब कह रहे हैं। अब तो आप जानते होंगे, ये आप जानते होंगे।
हाँ, तो आप दे रहे हैं क्या?
नहीं नहीं, ये हमरे पास, हमरा गरीब आदमी के पास, हमरा गरीब आदमी के पास
नहीं, आप दे रहे हैं क्या? आप दे रहे हैं क्या? आ-, आप बिहारी, बिहारियों की बात करिए, आज राजनीति की बात नहीं होगी। नहीं, राजनीति की बात नहीं होगी।
राजनीति नहीं कर रहे, लेकिन जिस
तेजस्वी भैया, तेज प्रताप भैया मत करिए।
तो कौची कहें,
जहां bihar की बात आएगी वहां तमाम दलों को कहीं ना कहीं खींचने का काम किया जाए।
ठीक है भाई, हम चोर चौकीदारे के बात करेंगे, ठीक है, हम पाखंडी चौकीदारे के बात करेंगे, आप ही का बात ठीक है, हम बड़का जुमला पार्टी के बात करेंगे, ठीक है, खुश आप हो गए।
जिस प्रकार से देश में माहौल बीजेपी के द्वारा क्रिएट किया गया है सर, ये घोर निंदनीय है और ऐसे ही माहौल उत्पन्न करके ये हमेशा चुनाव को डाइवर्ट करती है सर।
तमिलनाडु में बिहारियों की पिटाई हुई है, आप इसे स्वीकारते हैं? आप इसे स्वीकारते हैं कि नहीं स्वीकारते हैं? कितने लोगों से बात किए होंगे आप?
दो तरीके सर, करीब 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 500 प्लस।
500 प्लस बिहारियों की पिटाई की गई है वहां, आपको लगता है?
तमाम लोगों का कहना है, तमाम जितने भी लोगों का फोन आया, वही तो हम कह रहे हैं, हम वही तो कह रहे हैं, कहने तो दीजिए हमको।
अरे हुआ है कि नहीं हुआ है आपको?
पैकेज लेके आए हैं क्या?
नहीं,
क्योंकि 24 अब आ गया है, अब पैकेज बंटना शुरू हो गया उन्हें, देख रहे हैं।
हाँ, पैकेज बढ़ता ना तो यहाँ पे कोई नेशनल का लोगो लगा रहता, ठीक है ना।
नहीं, इसीलिए तो आ, आप ईमानदार हैं, इसीलिए आप नहीं नहीं आप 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 ईमानदार हैं, इसीलिए तो इसीलिए तो मैंने इस बात का
हाँ, आप भले ही राजद के पीछे या बीजेपी के पीछे जा सकते होंगे, हम किसी के पीछे नहीं जा रहे हैं, समझ गए। आई नेता चोट्टा लोग अगर सही होता तो हा, हालात आज ये नहीं रहता, समझ गए।
अब आप सही बोले, चौकीदार चोट्टा है,
चौकीदार का हम नहीं बात कर रहे हैं, सब नेता का बात कर रहे हैं,
तो चौकीदार को नेता नहीं मानते हैं?
हम सब नेता का बात कर रहे हैं, समझ गए ना।
चौकीदार नेता है ना।
आप मानते हैं कि बीजेपी बिहार में बीजेपी की सरकार रही, नीतीश कुमार साथ रहे, आरजेडी के साथ रहे, उद्योग धंधा लग पाए? अगर उद्योग धंधा लगता है तो बिहार में आज स्थितियां बाहर जाना नहीं पड़ता, आप ये मानते हैं?
नहीं तो बीजेपी तो बाहर की यात्रा करवाने के लिए मशहूर ही है। अंबानी जी को, अडानी जी को पूरा पैसा दे करके स्विट्जरलैंड
बिहार का बात करिए ना आप, हम आएंगे, केंद्र में भी आएंगे।
आइएगा ना, यहां बिहार की बात कीजिएगा, बिहार की बात कीजिएगा तो वहां भी बीजेपी बाहर की सैर करवाने में मशहूर है।
हाँ, हाँ, बिहारी की बात करिए पहले,
बोली कि हर साल 2 करोड़ सालाना सरकारी नौकरी देंगे देशवासियों को, जब वोट मांगने के लिए बीजेपी आई थी। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद बोलने लगा कि अरे भाई पकौड़ा तलो, चाय बेचो। उसके बाद आप ये समझिए कि 2 करोड़ के हिसाब से अगर 10 साल में नौकरी की बात करें तो 20 करोड़ सरकारी नौकरी देश में अब तक बांट दिया जाता। हमारे देश के युवाओं को, मजदूर किसान के बाल बच्चों को अपने पैर पर खड़ा होने में एक ताकत मिलता और एक सामर्थ्यता बनता, अवसर प्राप्त होता उन्हें। लेकिन हुआ क्या? बीजेपी वाले तो बोल दिए कि 2 करोड़ सरकारी नौकरी देंगे। उसके बाद बीजेपी तो आरक्षण विरोधी है। आरक्षण विरोधी है क्यों? इसमें भी आप कह सकते हैं कि आप ऐसा क्यों कहिएगा?
काम का बात कर लीजिए, काम का बात कर लीजिए।
नहीं नहीं, हम काम की बात कर रहे हैं सर, हम काम की बात कर रहे हैं। वहां पे लोग कोई नहीं नहीं, वहां पे त, तमिलनाडु में कोई लोग एंजॉय करने के लिए नहीं गए सर।
नब्बे के दशक में सुनिए, नब्बे नहीं सुनिए ना, अरे सुनिए ना, तेजस्वी जी को आप अगरबत्ती दिखाइए, हमको नहीं दिखाना है।
तमिलनाडु में तमिल तमिलनाडु में कोई लोग एंजॉय करने के लिए नहीं गए हैं, वो खून पसीना बहा करके अपने परिवार की रोजी रोटी चलाने के लिए गए हैं सर।
बीजेपी का आप विरोध करिए, आपको याद है? नहीं नब्बे नहीं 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 सुनिए सुनिए,
वरना किसी की शौक नहीं होती है कि अपना घर परिवार छोड़ करके प्रदेश में जाकर कमाए, किसी को शौक नहीं होता है।
तो ये सब लालू जी को काहे नहीं सूझा था नब्बे नब्बे के दशक में, फिर चचा बीजेपी को काहे नहीं सूझा जब सत्रह सालों का सब तो वही है।
तब बीजेपी वालों को बोलिए ना, बीजेपी वालों को बोलिए कि कब तक लालू पापा जी का राग अलापते रहेंगे। अब तो लालू यादव जी बिल्कुल राजनीति से संन्यास ले लिए हैं, दिल पे नहीं एकदम जिगरा पे हाथ रखे हुए सर।
आप दिल पे हाथ, आप दिल पे हाथ
बोलिए ना, बोलिए ना।
बोलिए, बिहार में काम किए हैं लालू जी हो, नीतीश हो या बिहार बीजेपी हो, कोई काम किया है?
लालू
उद्योग धंधा लगा, हम उद्योग धंधा पे बात करेंगे, हमको और राजनीति की बात नहीं करना है।
उद्योग उद्योग धंधा की बात कर रहे हैं, जिस प्रकार से 1990 के दौर में बिहार बिल्कुल अपंग हो चुका था, लालू प्रसाद यादव आकर के और बिहार को नीतीश कुमार जी या रामविलास पासवान जी, ये तीनों आकर के बिहार को संभाले।
आए
क्या बात करते हैं। उसके बाद उस समय का दौर अलग था, उस समय हर युग में सर, हर युग की लड़ाई अलग होती है। उस समय सामाजिक न्याय की लड़ाई थी।
हम कुर्सी आप आपको पीछे आपको फ्लैशबैक में ले जाते हैं, आपको ले जाते हैं, आप बता देते हैं कि कुर्सी का इतना बड़का ये लोग आदमी है, खत्म आदमी है।
हाँ हाँ, लेके चलिए ना। हाँ,
नब्बे के नहीं नहीं सुनिए ना, वो उस उस झूठा पार्टी पे भी हम आ ही जाएंगे, ठीक है ना।
कि पुलवामा हमला करवाया जाता है।
वैसे भी लोग बदनामे कर दिया कि राजद का प्रवक्ता है, राजद के खिलाफ, राजद के सपोर्ट में बोलता है, लेकिन राजद के सपोर्ट में तो हम बोलते नहीं है।
हाँ। हाँ, आप तो बोल नहीं रहे हैं।
और हम भी अब गलत करेगा तो बीजेपी को भी बोलेंगे, राजद को भी बोलेंगे। सुन लीजिए, नब्बे के दशक में बिहार की सत्ता पर लालू यादव का कब्जा हुआ करता था। जंगल राज का हवाला देके नीतीश कुमार को लोग कुर्सी पे बैठाए, नीतीश कुमार जी बीजेपी के साथ सरकार बनाए, लालू जी बाहर हो गए, उस समय भी उद्योग धंधा नहीं लगा। अब आप समझिए कि बीजेपी के साथ नीतीश कुमार सत्ता में आने के बाद उद्योग धंधा तो लगा नहीं, नहीं लगा। फिर ही पंद्रह में कुर्सी बचाने के लिए फिर राजद के साथ आ गए, राजद के साथ सरकार बनाए। फिर इस सत्रह में इनको क्या पता कौन बेचैन आत्मा मन में घुस गया, फिर ही जाके वहां चले गए।
इनको मैंने में बचे ना तो नहीं घुसता है सर।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, और सुन लीजिए ना, लालू जी के बेटा बोला कि अब चचा के अपनाना ही नहीं है।
बोलिए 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 ना, बोलिए।
फिर ई बीस में चुनाव लड़े, फिर जीत गए। फिर इधर, इधर लगता है कि अगस्त महीने में 2022 में फिर ये आरजेडी के साथ आ गए। तो आप मानते नहीं है कि जब नीतीश कुमार आरजेडी के साथ जाए या बीजेपी के साथ जाए, कुर्सी के लिए दोनों पटिया जो है नीतीश कुमार को अपना लेती है और लगातार कुर्सी इधर कुर्सी उधर, कभी उस सत्ता में कभी उस सत्ता में लोगों के साथ छल किया जा रहा है। अगर स्थितियां ठीक रहती तो आज 30 साल 32 साल में उद्योग धंधा बिहार में लगता और यहां के लोग यही कमाते और यही चचा जो है कोरोना में बिहारियों को घुसने नहीं दे रहे थे। तो आखिर 32 सालों से बिहार की जनता के साथ छलावा किया जा रहा है कि नहीं?